इस वाले वीडियो के अंदर अपन सीख रहे होंगे कि simple conical projection with two standard parallel या फिर दो Manak akshanshों वाला शंकु प्रक्षेप किस तरह से बनाते हैं, ये सीख रहे होंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अपने पास प्रश्न है कि 20 डिग्री उत्तर से 80 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा 60 डिग्री पश्चिम से 60 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित 10 डिग्री अंतराल तथा इतनी मापनी पर मानचित्र बनाने के लिए दो Manak akshansh वाले शंकु प्रक्षेप की रचना कीजिए। प्रक्षेप में 40 डिग्री उत्तर तथा 60 डिग्री उत्तर अक्षांश वृत्तों को Manak akshansh मानिए। तो अपने को यहाँ पर क्षेत्र का विस्तार दे रखा है, अपने को यहाँ अंतराल दे रखा है, मापनी दे रखी है और यहाँ पर अपने को Manak akshansh दे रखा है। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, सबसे पहले अपन जो है वो गोले का अर्धव्यास निकालते हैं, यानी आर की वैल्यू निकालते हैं। और आर की वैल्यू कैसे निकालते हैं, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास six three five triple zero triple zero बटे के अंदर जो निरूपक भिन्न दे रखी होती है उसका हर, तो ये हो गया one two five triple zero triple zero. इसको भाग देने के ऊपर अपना उत्तर आएगा ज़ीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। जैसा अपन ने लास्ट वीडियो में भी देखा था, अपन ज़ीरो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की अपनी स्केल खोलते हैं और फिर एक आर्क ड्रॉ करते हैं। तो मैं जो है यहाँ से पाँच पॉइंट आठ सेंटीमीटर का अपना कंपास के अंदर ये देखो मैंने गैप खोल लिया है, पाँच पॉइंट एक से जस्ट पहले ये हो गया पाँच पॉइंट आठ सेंटीमीटर का। और मैं क्या करूँगी, एक इस तरह से आर्क ड्रॉ कर दूँगी। फिर अपन क्या करते हैं, एक अपन आड़ी लाइन ड्रॉ करते हैं और एक अपन जो आड़ी लाइन ड्रॉ करिए इसके लंबवत या बोलूँ इसके परपेंडिकुलर एक सीधी लाइन ड्रॉ करते हैं। तो ये मैंने इस तरह से लाइन ड्रॉ कर ली है, इसको नाम ए दे दिया, इसको ओ दे दिया, इसको बी नाम दे दिया। ठीक है, इसके बाद में अपन ने लास्ट वीडियो में जिस तरह से करा था, अपन अंतराल बनाते हैं और Manak akshansh बनाते हैं। तो अंतराल दे रखा है दस डिग्री और Manak akshansh दे रखे हैं चालीस डिग्री और साठ डिग्री। तो मैं पहले यहाँ से कंपास को एकदम एग्जैक्ट रख के यहाँ से दस डिग्री मानक अंतराल दे रखा है उसका एक पॉइंट लगा दूँगी। चालीस डिग्री अपने को Manak akshansh दे रखा है और साठ डिग्री अपने को Manak akshansh दे रखा है। अब इन बिंदुओं के ऊपर मैं बिंदु ओ से पूरी रेखा जहाँ तक चाप है वहाँ तक ड्रॉ कर दूँगी। तो ये मेरा साठ डिग्री का हो गया, ये वाला मेरा चालीस डिग्री का हो गया और यहाँ से ये जो है मेरा दस डिग्री का मानक अंतराल वाला हो गया। ऐसा होने के बाद में अपन क्या करते हैं, ये जो अपना मानक अंतराल वाला होता है, गैप होता है, ये इतनी अपन चाप ड्रॉ करते हैं। तो इतना मैंने कंपास को ओपन कर लिया है और मैं यहाँ क्या करूँगी, एक चाप बना दूँगी। ये चाप बनाने के बाद में अपने जो ये Manak akshansh होते हैं, जो ये चालीस डिग्री और साठ डिग्री, इनकी इस रेखा से ये जो अपनी खड़ी रेखा होती है यहाँ पर एक ओबी के पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं जहाँ से ये चाप काट रहा है। तो ये देखो ये वाला जो चाप है चालीस डिग्री को यहाँ पर काट रहा है तो मैं यहाँ से जो है एक रेखा बनाऊँगी एकदम स्ट्रेट। इसी तरह से ये जो साठ डिग्री वाली लाइन है, इसको चाप यहाँ पर काट रहा है, यहाँ से मैं एक रेखा बनाऊँगी ये इस तरह से, ठीक है। और इसको मैं नाम दे देती हूँ एच आई जी एफ, इस तरह से मैंने नाम दे दिया। इसको सी नाम दे देते हैं, इसको डी नाम दे देते हैं। ये अभी अपना फर्स्ट स्टेप हुआ है। अब अपन ने जब एक Manak akshansh वाला शंकु प्रक्षेप बनाया था तो उसके अंदर अपन जो एक Manak akshansh था वहाँ से अपन परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे थे। अब क्योंकि इसमें दो Manak akshansh है तो इनका परपेंडिकुलर बनाने की बजाय अपन एक नया स्टेप ऐड करेंगे, इसमें एक सीधी रेखा ड्रॉ करेंगे और अपने कंपास के अंदर ये जो गैप है चालीस डिग्री Manak akshansh से साठ डिग्री Manak akshansh वाला, उतना अपन कंपास को ओपन करेंगे और इसके ऊपर कहीं भी इस तरह से प्लॉट कर देंगे। इन दो बिंदुओं से अपने क्या करना है, ये जो अपना गैप है चालीस डिग्री Manak akshansh नीचे वाले के लिए, साठ डिग्री Manak akshansh वाला ऊपर वाले के लिए, स्केल में आपको मेज़र कर लेना है। जैसे ये हो रहा है ज़ीरो पॉइंट सेवन सेंटीमीटर, तो चालीस डिग्री वाली के लिए ये मेरा हो जाएगा यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सेवन सेंटीमीटर। ये जो अपन ने रेखा बनाई है बिना मेजरमेंट की, इससे एक पैरेलल में लाइन ड्रॉ करके एंड पॉइंट पर पॉइंट लगा दूँगी। इसी तरह से मैं ये वाला मेज़र करूँगी, ये कितना हो रहा है ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ से मैं अगेन एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँगी, इस पॉइंट से ये हो गया ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, and पर मैंने पॉइंट लगा दिया। अब ये जो दो पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए मैं एक रेखा ड्रॉ करूँगी। कहाँ तक ड्रॉ करनी है ये वाली रेखा, जहाँ तक कि अपन ने पहले ये जो बनाई है इसको मीट ना कर जाए, तो इसको मैं और लंबा कर देती हूँ, ये हो जाएगी इस तरह से। तो इस वाले पॉइंट के ऊपर आके ये दोनों लाइंस ज्वाइन हो रही है, तो ये हो गया अपना सेकंड स्टेप। अब यहाँ से अपन क्या करेंगे, प्रक्षेप बना रहे होंगे और प्रक्षेप बनाने के लिए अपन एक बिना मेजरमेंट की सीधी लाइन बनाते हैं। और सीधी लाइन बनाने के बाद में अपन जो Manak akshansh होते हैं उसकी दूरी पर Manak akshansh बनाते हैं। तो ये अपना साठ डिग्री चालीस साठ डिग्री वाला है, ये अपना चालीस डिग्री वाला है। तो ये जो पॉइंट है यहाँ से गैप करना है अपने को कंपास के अंदर साठ डिग्री तक का, तो ये मैंने ओपन कर लिया और इसके टॉप पॉइंट से मैं एक आर्क बना दूंगी कुछ इस तरह से। अगेन अपन कंपास को यहाँ लाएंगे और ये जो चालीस डिग्री है यहाँ तक का अपन पेंसिल को ओपन करेंगे और अगेन इसके टॉप पॉइंट से मैं एक और आर्क बना दूँगी। ये मैंने आर्क बना दिया। अब ये क्या बना रहे हैं अपन? अक्षांश बना रहे हैं। अक्षांश का विस्तार कितना दे रखा है? 20 डिग्री उत्तर से 80 डिग्री उत्तर। अब उत्तर बोला है मतलब टॉप में होगा नॉर्थ पॉइंट यानी 90 डिग्री, इधर ज़ीरो डिग्री होगा, यानी ये बनाया अपन ने 40 डिग्री का, ये बनाया अपन ने 60 डिग्री का। अंतराल दे रखा है 10-10 डिग्री का, तो सात के बाद में 70 और बन रहा होगा, 80 और बन रहा होगा, 80 तक ही बनाना है। 60 से पहले 50 बन रहा होगा, 40 बन गया, इससे पहले 30 और 20 बन रहा होगा, 20 तक का बनाना है। तो बाकी अक्षांश बनाने के लिए अपन क्या करेंगे, ये जो अपन ने अंतराल बनाया है, अंतराल का जो ये चाप का डिस्टेंस है इसको मेज़र करेंगे। तो ये मेरा डिस्टेंस है, सॉरी दस डिग्री, ये वाला जो डिस्टेंस है इतनी इतनी अपन क्या करेंगे, इस तरह से पॉइंट्स बना देंगे। ये अपना सत्तर डिग्री के लिए हो गया, ये अस्सी डिग्री के लिए हो गया, और इसके नीचे की साइड ये मेरा बीस डिग्री के लिए हो गया, तीस, और ये बीस, बीस तीस, ये चालीस का, ये पचास, साठ, सत्तर, अस्सी। अब यहाँ से अपन सारे आर्क बना देंगे एक एक करके। तो जहाँ तक का ये पॉइंट है वहाँ तक ले जाके मैं क्या करूँगी, आर्क ड्रॉ कर दूँगी। इसी तरह से ये बन गया अपना सत्तर डिग्री का, इसी तरह से ये बन गया पचास डिग्री का, यहाँ तक ओपन करके ये बन गया तीस डिग्री का, और ये लास्ट बन गया अपना बीस डिग्री का। अब अपने अक्षांश बन गए, अपने को बनाने देशांतर। देशांतर बनाने हैं साठ डिग्री पश्चिम से साठ डिग्री पूर्व। इनका भी अंतराल दस दस का है, यानी यहाँ पर ये अपनी ज़ीरो डिग्री देशांतर है, इधर दस डिग्री, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, इसी तरह से इधर दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ तक का बन रहा होगा। अब अक्षांश अपन कहाँ से बनाते हैं, ये वाला जो गैप होता है अपन जो ये Manak akshansh से ये मिलाते हैं यहाँ से बनता है। तो यहाँ से क्या करना है, इस वाले गैप को मेज़र करना है। ये मेरा गैप हो गया, जितना ये गैप होता है उतने उतने साठ डिग्री वाले के लिए ये वाला डिस्टेंस और चालीस डिग्री वाले के ऊपर ये वाला डिस्टेंस जो है कंपास से इधर मार्क कर देने हैं। तो अब क्योंकि ये कंपास तो इससे ज़्यादा क्लोज हो ही नहीं रहा है, तो मैं क्या करूँगी, इसको स्केल से मेज़र करूँगी और उधर पॉइंट्स लगा दूँगी। ये है मेरा ज़ीरो पॉइंट फाइव का, तो साठ डिग्री वाले अक्षांश पर मैं इस तरह से सेंटर से ज़ीरो से लेके यहाँ पे आएगा मेरा ज़ीरो पॉइंट फाइव, यहाँ एक पॉइंट लगाऊंगी। फिर यहाँ से मैं अपनी स्केल को इस तरह से रख के ये ज़ीरो पॉइंट फाइव का हो गया, फिर इसको स्केल से रख के ये ज़ीरो पॉइंट फाइव का हो गया, दस बीस तीस, ये हो गया चालीस डिग्री, ये हो गया पचास डिग्री और ये हो गया साठ डिग्री। इसी तरह से मैं दूसरी साइड भी मैं इस तरह से कर दूंगी मार्क। आपका अगर कंपास ओपन हो रहा है तो उससे करना, एक्यूरेसी ज़्यादा होगी। मेरे वाले में मिस्टेक भी हो जाएगी कुछ। ये बीस डिग्री, यहाँ पे आएगा तीस, चालीस, पचास और ये साठ। इसी तरह से अब चालीस डिग्री के लिए जो ये नीचे वाला गैप है उतना अपन कर रहे होंगे, तो ये ज़ीरो पॉइंट सेवन का है, तो मैं यहाँ से अब क्योंकि ये डिस्टेंस थोड़ा बड़ा हो गया तो इसको मेज़र कर पाना पेन से इससे थोड़ा डिफ़िकल्ट होगा। ये ज़ीरो पॉइंट सेवन, ये अगेन ज़ीरो पॉइंट सेवन, मतलब इस तरह से सारी लाइंस ड्रॉ, सारे डॉट्स लगा लेने। आप जब कंपास से सारे डॉट्स लगा लोगे फिर क्या करना है, इन दोनों डॉट्स को मिलाते हुए इसके टॉप मोस्ट पॉइंट को ज्वाइन करना है कुछ इस तरह से। टॉप मोस्ट इन दोनों डॉट्स को मिलाते हुए इसको कुछ जो है एक्यूरेसी के अंदर थोड़ा इधर उधर हो सकता है, क्योंकि अपना ज़रूरी नहीं है कंपास एकदम एक्यूरेट हो रखा हो उस टाइम के लिए, या फिर स्केल थोड़ी भी हिली ना हो, तो उस वजह से थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, तो उतना चलता है, लेकिन पूरा गलत नहीं होना चाहिए। तो आप जब कंपास से इधर पूरा एक्यूरेट करोगे तो इन दो डॉट्स को मिलाते हुए इस वाले पॉइंट तक की आपको सारी लाइंस बना लेनी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इस तरह से ये मेरा दस डिग्री देशांतर हो गया, इधर बीस डिग्री हो जाएगा, तीस डिग्री हो जाएगा, चालीस डिग्री, पचास डिग्री और ये साठ डिग्री। ये पूर्व की साइड के हैं, इसी तरह से इधर के भी बन जाएंगे, दस डिग्री, बीस डिग्री, तीस डिग्री, चालीस डिग्री, पचास डिग्री और ये साठ डिग्री। बाकी जितना भी ये अनवांटेड पार्ट होगा उसको अपन इरेज कर देंगे।
इरेज करने के बाद में अपन लिख रहे होंगे ये अपना बीस डिग्री है, तीस डिग्री, चालीस डिग्री, पचास डिग्री, साठ डिग्री, सत्तर डिग्री, अस्सी डिग्री, उत्तरी अक्षांश से तो नॉर्थ लिख देंगे। इसी तरह से ये अपना ज़ीरो डिग्री हो गया है, दस डिग्री, बीस डिग्री, तीस डिग्री, चालीस डिग्री, पचास डिग्री और साठ डिग्री पूर्वी देशांतर, दस डिग्री, बीस डिग्री, तीस डिग्री, चालीस डिग्री, पचास डिग्री, साठ डिग्री पश्चिमी देशांतर। साठ डिग्री अपना हो गया Manak akshansh तो अपन इधर लिख देंगे Manak akshansh. इसी तरह से चालीस डिग्री भी अपना Manak akshansh है तो यहाँ लिख देंगे Manak akshansh. तो इस तरह से अपना जो है दो Manak अक्षांशों वाला शंकु प्रक्षेप बनता है, या यूँ बोलूँ conical projection with two standard parallel बनता है। सबसे पहले अपन आर की वैल्यू निकालते हैं और उतने चाप का एक चाप ड्रॉ करते हैं। फिर अपन एक आड़ी लाइन और एक सीधी लाइन ड्रॉ करते हैं और इसके अंदर सबसे पहले अपने को जो अंतराल दे रखा होता है उतना कोण बनाते हैं। फिर अपने को जो Manak akshansh दे रखे होते हैं उतने उतने कोण बनाते हैं। उतने कोण बनाने के बाद में ये जो अपना गैप होता है इतनी अपन एक यहाँ चाप काटते हैं और ये जो चाप है वो जिस Manak akshansh के ऊपर जहाँ पर काट रही है उस वाले पर्टिकुलर पॉइंट से ये जो स्ट्रेट लाइन बनाई थी इस तक अपन एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं। फिर अपन अपनी मर्जी से एक सीधी लाइन बना के ये वाले जो डिस्टेंस थे इतना इतना अपन यहाँ बनाते हैं और ये वाला डिस्टेंस कौन सा होता है, चालीस डिग्री Manak akshansh और साठ डिग्री Manak akshansh के चाप वाला डिस्टेंस होता है। ये बना के इन दोनों बिंदुओं को जोड़ते हुए एक सीधी लाइन बनाते हैं और जहाँ वो मीट होती है वहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस करके अपन एक चाप बनाते हैं और यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस लेके अपन दूसरा चाप बनाते हैं। ये जो चाप बनाते हैं वो Manak अक्षांशों वाले बनाते हैं। बाकी अक्षांश बनाने के लिए अपन इस वाले अंतराल का गैप लेके इधर डॉट्स लगाते हैं और फिर जितना अपने को विस्तार दे रखा है उतना अपन बना लेते हैं। विस्तार बीस से अस्सी है तो मैंने बीस से अस्सी तक का बना लिया। फिर देशांतर बनाने के लिए अपन यहाँ के डिस्टेंस का यूज़ करते हैं। जो चालीस डिग्री Manak akshansh तक का डिस्टेंस है उससे अपन चालीस डिग्री वाले के ऊपर डॉट्स लगा रहे होंगे और जो साठ डिग्री वाले को टच कर रहा है ये वाला जो डिस्टेंस है उससे अपन साठ डिग्री वाले पर डॉट लगा रहे होंगे। फिर साठ डिग्री और चालीस डिग्री वाले दोनों के डॉट्स को मिलाते हुए टॉप तक जो लाइन जा रही है उनको मीट करते हुए अपन सारे देशांतर बना के उनके ऊपर नेम प्लॉटिंग कर देंगे। तो इस वाले वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर अपन पढ़ रहे होंगे बोन्स प्रोजेक्शन।